गुड इवनिंग दोस्तों, welcome back Vigyan classes YouTube channel में सुरेंद्र चौधरी आ गए हूँ अपना मैथ का आठवां चैप्टर लेके। सात चैप्टर अपन ने एकदम बहुत ही शानदार तरीके से कंप्लीट कर लिए हैं, जिनमें अपन ने उनके क्वेश्चन भी किए हैं और चैप्टर को भी किया है। तो अपना आठवां चैप्टर आ गया quadratic equation, बोले तो द्विघात समीकरण। आज इसको इसका बेसिक्स वगैरह की क्लास लेंगे, अगली क्लास में इसके क्वेश्चन करवाएंगे, क्वेश्चन वही जो एग्जाम में आने वाले हैं। तो भैया बिना अपनी देरी के मिशन I A F को स्टार्ट करते हैं। भैया अपने दोस्तों को शेयर कर दो कि सुरेंद्र भैया आ गए हैं लाइव, तो वो क्लास ले ले जल्दी से जल्दी आके, नहीं फालतू में रह जाएंगे फिर वो। चलो आगे देखते हैं क्या बोल रहा है ये अपना चैप्टर के बारे में। इसने बोला पहले तो द्विघात समीकरण क्या होता है। द्विघात समीकरण को हम मानक रूप होता है वो होता है a x square b x plus c is equal to zero, यानी जिसमें दो घात हो, x की दो घात हो तो भैया द्विघात समीकरण हो गया। जहां a b व c होते हैं वो एलिमेंट ऑफ are होते हैं, यानी कोई भी कोई भी वास्तविक संख्या होती है। अब एक बात करो, अब इसमें समीकरण में x की वैल्यू क्या कैसे करते हैं, वो होता है minus b plus minus root b square minus four a c upon two a. भैया ये x की वैल्यू ज्ञात करने का फॉर्मूला हो गया द्विघात समीकरण में, जहां a b और c की वैल्यू अपने पास है, यहाँ से उठा लेंगे कि x square का गुणांक a हो जाएगा, x का गुणांक b हो जाएगा और जो बचा है वो थर्ड वाला c हो जाएगा। अब जो ये होता ना, ये जो ये बचा b square minus four a c है ना, ये वाला, ये जो अंदर है अलग, इसे हम विविक्तिकर भी कहते हैं, डिस्क्रिमिनेंट भी कहते हैं, डिस्क्रिमिनेंट या विविक्तिकर। इसके कुछ अलग से क्वेश्चन होते हैं, वो अपन इसके बारे में अभी और पढ़ेंगे तो देख लेंगे। अब मैं बात करूं इसको डिनोट करने की, अब हम हम है ना इसके मूल ज्ञात करें। अगर इसके मूल होते हैं ना, दो मूल ज्ञात करते हैं जो हम अल्फा व बीटा से डिनोट करते हैं। अब उन मूलों को ज्ञात करने का फॉर्मूला आगे हम पढ़ेंगे, पहले आप इसका व्यापक रूप देख लो है ना, और x की वैल्यू का ज्ञात करने का फॉर्मूला देख लो द्विघात समीकरण से। यही देर का इसने कि द्विघात a x a x square plus b x plus c is equal to zero कि द्विघात समीकरण का व्यापक रूप है। ये द्विघात समीकरण का व्यापक रूप हो गया जिसमें ए बी सी अपने आर हो गए, जहां पे a not equal to zero होगा। क्यों? क्योंकि ए जीरो हो गया तो भैया द्विघात समीकरण कहाँ पे रहा, x की घात दो कहाँ पे रही, x की घात तो फिर एक ही बचेगी, तो ये द्विघात समीकरण नहीं होगा। अब बात करें द्विघात समीकरण के दो मूल होते हैं जिन्हें अल्फा व बीटा से, भैया अल्फा कहाँ गया इसका, ये लो, अल्फा व बीटा से बीटा द्वारा निरूपित किए हैं या उनसे दर्शाते हैं। ये द्विघात समीकरण का x ज्ञात करने का फॉर्मूला हो गया। चलो आगे बढ़ते हैं, अपन फालतू में डिले नहीं करेंगे। अब बात करते हैं विवेक विवेचक। देखो b square minus four a c को समीकरण का समीकरण a x square plus b x plus c का विवेचक विविक्तिकर कहते हैं, इसे डी से डिनोट करते हैं। अब चलो इनके इसके बारे में पढ़ते हैं थोड़ा सा। मैंने बोला b square minus four a c, इसे किससे डिनोट करते हैं, डी से डिनोट करते हैं, है ना। तो चलो डी के बारे में कुछ पढ़ते हैं। अगर मैं बात करूं इसके इक्वल टू जीरो रख दूं, है ना, तो अगर मैं इक्वल टू जीरो रखूंगा, अगर b square minus four a c की वैल्यू जीरो है तो भैया ये हो जाएगा कि इसके जो दो मूल है अल्फा व बीटा, वो मूल समान होंगे, समान होंगे वह वास्तविक होंगे, काल्पनिक नहीं होगी, उनमें आयोटा वाला नहीं आएगा। और उस मूल के है ना डायरेक्ट देखो, या तो याद करने का एक नॉर्मल तरीका तो आपको अल्फा प्लस बीटा वाला वो तरीका है ही, और अगर आपको डायरेक्ट याद करना है तो उसका होता है minus b upon two a, है ना, ये डायरेक्ट इसका मूल हो जाता है। इसके फॉर्मूले जो क्वेश्चन करेंगे ना उसमें देखें ना आप कि एक बहुत ही बड़ा सा लेंथी सा क्वेश्चन रहेगा, उसका ये डायरेक्ट फॉर्मूला आएगा। अगर किसी जो दिया हुआ है समीकरण दिया गया है उसके बारे में इस हिसाब से किस हिसाब से क्वेश्चन पूछ सकते हैं, दिए निम्न दिया गया समीकरण मतलब x square plus x plus कुछ भी मान लो, पांच मान लो, दिया गया समीकरण वास्तविक है, वास्तविक समीकरण के मूल वास्तविक होंगे, वास्तविक में समान होंगे या अलग अलग होंगे या असमान और वास्तविक होंगे, उस हिसाब से अपन तो ये विविक्तिकर वाला काम आएगा वहां पे कि कैसे कैसे याद करते हैं। एक नॉर्मल हो गया। अब मैं बात करूं डी की वैल्यू अगर जीरो से ज्यादा है, डी की वैल्यू अगर जीरो से ज्यादा है तो वास्तविक होंगे मूल, लेकिन वह असमान होंगे, असमान होंगे, है ना। और अगर डी की वैल्यू जीरो से छोटी है तो वो वो हो गए अवास्तविक, अवास्तविक हो गए। अब वो कैसे होंगे, यानी काल्पनिक संख्या मान सकते हैं, काल्पनिक संख्या होंगे कैसे। देखो b की वैल्यू अपन फॉर्मूले में रखते हैं तो ऐसी होती है, वो फोर ऐसी ऐसी होती है। अगर मैं इसका वैल्यू जीरो रखूं तो इसका वैल्यू जीरो हो जाएगी, तो भैया ये तो वो फॉर्मूला कहाँ पे था अपना, देखो ये वाला, इस फॉर्मूले पे आओ वापिस, है ना, इस फॉर्मूले पे आओ। अगर इसकी वैल्यू जीरो हो गई तो जो x की वैल्यू क्या बची, minus b upon two a, तो भैया यहाँ से वो मूल वाला ज्ञात हो गया। अगर मैं इसकी वैल्यू इसकी जीरो रखूंगा तो कोई दिक्कत नहीं है, अगर मैं पॉजिटिव रखूंगा तो रूट में कोई भी पॉजिटिव वैल्यू है तो आंसर कुछ ना कुछ तो जरूर होगा। लेकिन मैं अंदर अगर नेगेटिव वैल्यू दूंगा, कैसे दूंगा देखो इसमें आओ आप, है ना, अगर मैं d का मान जीरो से नीचे रखूंगा, यानी इसका मान जीरो से कम होगा, मतलब नेगेटिव वैल्यू है। अगर मैं नेगेटिव कुछ भी वैल्यू रखता है, जैसे नेगेटिव वन है तो इसका मान आयोटा हो गया, मतलब ये ऋणात्मक में चला, मतलब काल्पनिक संख्याओं में चला गया। आयोटा का मान यही तो होता ना, अभी जस्ट पहले वाले चैप्टर में तो पढ़ा था भैया, इतनी जल्दी मत भूलो। चलो भैया आगे बढ़ते हैं, क्या कर रहा है, है ना। ये हो गया, देखो पहला वाला देखो कि डी से निरूपित कर दिया आपने, बता दिया। अगर मान जीरो हो तो वास्तविक और समान होंगे और इस स्थिति में मूल ये होंगे।
फिर अगला वाला क्या पढ़ा मैंने, b square minus four a c का मान जीरो से बड़ा है तो वास्तविक में असमान होंगे भैया, ये भी हमने देख लिया। आगे बात की कि b square minus four a c का मान जीरो से छोटा है तो अवास्तविक संख्या सम्मिश्र संख्या होगी, अवास्तविक सम्मिश्र संख्या यानी काल्पनिक संख्या हो गई वो, है ना, कॉम्प्लेक्स नंबर हो गई, आप कुछ ही मान लो, इमेजिनरी में मान लो। इसका एक मूल यदि ये है तो हाँ ये वाली इंपॉर्टेंट चीज़ है भैया, ये कैसे भूल गया पर इसमें दे रखा, अगर कोई आपको जैसे कुछ भी एक समीकरण दे रहा कुछ भी है ना, उसके मूल दे दिया आपको, समीकरण पूछा है आपसे, उसके मूल दे दिए आपको पाँच प्लस चार आयोटा, और पूछा है कि दिए गए समीकरण दिए गए यदि किसी समीकरण का एक मूल पाँच प्लस चार आयोटा है तो दूसरा मूल बताओ, तो दूसरा मूल क्या होगा, चार माइनस वो पाँच माइनस चार आयोटा, यानी आयोटा वाली संख्या नेगेटिव हो जाएगी, मतलब इसका संयुग्मी होगा। वो संयुग्मी बताया था ना, संयुग्मी ज्ञात करना, संयुग्मी कॉन्जुगेट ज्ञात करना, उसमें जो अपने पहले वाली प्रश्नावली पढ़ी समी काल्पनिक सम्मिश्र संख्या वाली। तो भैया चैप्टर को ऐसे नहीं पहला ये पढ़ लूँ मैं बाद में ये ले लूँगा क्लास, ये मत करना, एकदम सीरियल वाइज लेना। जैसे मैंने बात की ट्रिग्नोमेट्री वाला अपना पूरा पोर्शन था उसकी एक ले लो आप, फिर आगे ये इक्वेशन वाला वो वाला चैप्टर उसकी एक ले लो, फिर वो कैलकुलस वाला चैप्टर आएगा उसकी एक ले लो, इस हिसाब से अपन क्लासें लेते रहेंगे, है ना, जिससे ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी। चलो आगे बढ़ते हैं। ये समझ में आ गया ना कि एक मूल ये है तो दूसरा ये होगा। चलो आगे देखते हैं क्या है, है ना। इसमें क्या दे रखा है, अगर ये तो पहला वाला तो समझ आ गया कि डी का ग्रेटर देन जीरो या इक्वल होगा तो मूल वास्तविक होंगे, ये अपने देख ही लिया। अगर इसमें क्या करा है, ए बी सी परिमेय संख्याएं है और एवं डी पूर्ण वर्ग है तो दोनों मूल परिमेय होंगे। अगर देखो क्या कैसे बोल रहा है, परिमेय संख्या क्या होती है, जैसे मैंने बोला तीन प्लस रूट फोर, तो इसका वैल्यू क्या होगी तीन प्लस टू यानी फाइव, तो भैया ये परिमेय संख्या है। अगर मैंने बोल दिया तीन प्लस रूट फाइव, अब भैया रूट तीन तो परिमेय संख्या है लेकिन रूट फाइव अपरिमेय संख्या होती है, ये अपने ट्वेल्थ में पढ़ लिया कि कैसे होती है, वो प्रूव किया करके वहां पे देख लिया था। अगर देखो तीन प्लस पाँच है ना, ये अपरिमेय संख्या होगी। अगर मैं बात करूं देखो डी, डी पूर्ण वर्ग है, ये डी अंदर वाला तो होता है, ये पूर्ण वर्ग है तो आने वाला जो मूल आ रहा है पांच आ रहा है वो परिमेय संख्या हो गया। अगर मैं बात करूं ये पूर्ण वर्ग नहीं है तो भैया ये संख्या क्या होगी, अपरिमेय संख्या होगी, क्योंकि रूट को सोल्व नहीं कर रहे ना अपन, इस परिमेय को सोल्व नहीं कर पा रहे, इसीलिए। आगे बात करते हैं क्वेश्चन में, देखते हैं आगे क्या है। यदि a plus b plus c is equal to zero हो तो समीकरण a x square plus b x plus c is equal to zero का एक मूल एक है और तथा दूसरा मूल, ये क्या कह रहा है, ऐसे दे रखा है, ये a x square plus b x plus c is equal to zero हो और अपन को दिया हुआ है कि भैया a plus b plus c is equal to zero दे रखा है और उसके मूल पूछ लिए है ना, तो आपको एक मूल तो डायरेक्ट एक होगा और दो दूसरा जो मूल होगा वो सी अपॉन ए होगा। इसका क्वेश्चन में अपन को समझाएंगे, इसका एक क्वेश्चन लेंगे शानदार वाला, उसको अपन समझाएंगे आगे एम सी क्यू टाइप क्वेश्चनों में कि कैसे हुआ भैया। इनको एक बार आप याद कर लेना, जब आप फॉर्मूलों में अप्लाई करना सीख जाओगे ना तो वहाँ पे बहुत ही ईजीली आपको बहुत आसानी से याद होने लग जाएंगे ये फॉर्मूले भी। कि जैसे अपन क्वेश्चनों में अप्लाई करेंगे, जहाँ जहाँ अगर इनका यूज करना सीख गए ना अपन, तो फिर फालतू में इनको रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपको ऑटोमेटिक याद हो जाएगा ये। चलो आगे बढ़ते हैं, क्या बोल रहा है ये। इसने दे रखा है दो, जैसे अपना फॉर्मूला क्या था, a x square plus b x plus c है, यही तो है मानक समीकरण द्विघात समीकरण का, है ना, मानक रूप हो गया ये, है ना। अब मैं बात करूँ इसके जो अपने मूल दे रखे हैं अल्फा व बीटा से दर्शाया था, उनका योग होता है माइनस बी बटा ए और उनका गुणा होता है गुणा होता है सी बटा ए, है ना। ये याद कर लेना, ये दो चीजें याद करनी है कि इनके मतलब मूलों का योगफल होता है ये और गुणनफल होता है ये। आगे जो अपना बचा है जैसे मूलों का अंतर क्या होगा, है ना, अगर मूलों का स्क्वायर करके जोड़ दे, है ना, स्क्वायर करके जोड़ दे तो वो क्या होगा, स्क्वायर करके घटा दे दोनों का तो इसका क्या होगा वैल्यू, है ना। अब मैं बात करूं alpha cube plus beta cube भी दे सकता है, ये अपना एम सी क्यू टाइप क्वेश्चनों में करेंगे ना, वहां पे आपको इसके बारे में बताऊंगा आगे। तो ये बेसिक्स में है, लेकिन अपन वहाँ पे एक सीरियल वाइज चलते रहे ना तो वो ठीक रहेगा आपके। जैसे अगर लूसेंट परचेज करके आप पढ़ रहे हो ना, फिर वहाँ पे दिक्कत देगा कि भाई सर ये तो है ही नहीं इसमें लिखा हुआ, तो वो अपन अलग से पढ़ेंगे। ये दो हो गया अपना। अब बात करो, ये देखो द्विघात समीकरण के दो मूल दे रखे हैं, तो द्विघात समीकरण का मानक रूप क्या होगा, इसको हटा देते हैं नीचे वाले को। अब मैं बात करूं ये वाला, इसमें आओ, यदि अल्फा व बीटा है, देखो द्विघात समीकरण का एक मानक रूप आपने पढ़ लिया है ना, जो डायरेक्ट एक्स और एबीसी की वैल्यू से हो। अगर अपने पास एबीसी वैल्यू नहीं दे रखी है, ए बी व सी की वैल्यू नहीं दे रखी और वैल्यू दे रखी है अपने पास अल्फा और बीटा की अलग अलग वैल्यू दे रखी है, तो अपन किस हिसाब से बात करें। जैसे अपना क्वेश्चन नहीं था कि एक बार ये मानक फॉर्मूला बताता हूँ, फिर इसके ऊपर क्वेश्चन करते हैं। अभी देखो ये दे रखा है, एक इसका मानक समीकरण होता है x minus alpha plus beta x plus alpha dot beta is equal to zero. ये हो गया मानक रूप होता है, यानी एक्स एक्स स्क्वायर माइनस मूलों का योगफल गुणा एक्स प्लस मूलों का गुणनफल। अब मैं बात करूं, एक क्वेश्चन करते हैं यहाँ से, देखो एक बार है ना, एक क्वेश्चन करते हैं यहाँ पे, एक क्वेश्चन करते हैं अपन। ये क्वेश्चन दे रखा है, मैंने आपको दिया कि एक कोई भी एक मूल दे दिया मैंने तीन प्लस पांच आयोटा, तो दिए गए मूल का समीकरण बताओ। एक तो एक तीन क्वेश्चन करते हैं इस पे। ए पहला क्वेश्चन देखो, तो इसका एक तो दूसरा मूल क्या होगा, जो इसका अल्फा की वैल्यू दे रखी है, तो भैया बीटा क्या होगा, बीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तीन माइनस पांच आयोटा, क्योंकि आपको बताया था अभी इसका इसके ऊपर। तो इसको सोल्व कैसे करेंगे, एक्स स्क्वायर माइनस मूलों का योगफल, योग करो इसका, तीन प्लस पांच आयोटा प्लस तीन माइनस पांच आयोटा एक्स, यही तो था ना अपना, और दोनों का गुणनफल तीन प्लस पांच आयोटा तीन माइनस पाँच iota is equal to zero. ये मानक समीकरण में रख दिया तो ये एक्स स्क्वायर प्लस, ये देखो माइनस पाँच आयोटा प्लस पाँच आयोटा कट गया, सिक्स एक्स, इन दोनों को गुणा करो a plus b a minus b के whole square, a square minus b square वाला फॉर्मूला लग जाएगा, है ना। तो भैया इसका क्या होगा, अगर इनको सोल्व करेंगे ये हो जाएगा नौ प्लस पच्चीस, क्योंकि आयोटा स्क्वायर होगा यहाँ पे, क्योंकि a square minus b square होने वाला है, a square minus b square होगा a plus b a minus b. भैया ये फॉर्मूले आपको पहले बता दिए, तो इनको फालतू में वो क्लास से मिस मत करना, नहीं आपको थोड़ी सी इश्यू हो सकती है फिर ये, या आप पूछोगे भैया ये कहाँ से ले लिया आपने। तो x square plus six x plus thirty four is equal to zero, एक हो गया क्वेश्चन ऐसा, है ना। इसमें अगर आपको कैसे ये मूल के समझ में आ गया कि अपन अगर एक मूल देखिए क्वेश्चन पूछे तो ऐसे कर देंगे, अगर दोनों मूल दिया हुआ तो कैसे करेंगे अपन। देखिए एक नया स्लाइड लेते हैं। अगर मैंने क्वेश्चन दिया आपको कि अल्फा is equal to तीन व beta is equal to minus पाँच ले लो, प्लस पाँच है, है ना, तो दिए गए यानी किसी के भी दे सकता है ये, किसी समीकरण का के दोनों मूल तीन व पाँच है तो समीकरण बताओ। भैया समीकरण कैसे बताओगे आप, x square minus alpha plus beta, तो तीन प्लस पाँच x plus alpha dot beta, यानी ये पंद्रह हो गया is equal to zero. तो ये x square plus minus sorry minus आठ एक्स प्लस पंद्रह is equal to zero, इस हिसाब से क्वेश्चन बन जाएगा। अब इसमें एक और क्वेश्चन बनता है, वो और देखो आप, वो कौन सा बनता है, वो क्वेश्चन बनेगा आपके, वो देगा कि तीन प्लस रूट पाँच अल्फा is equal to ये दे रखा है, तो दिए गए समीकरण का वो बताओ। एक तो दूसरा मूल पूछेगा, तो दूसरा मूल कैसे ज्ञात करेंगे, वही जो अपन काल्पनिक संख्या वाले में करते हैं वही यहाँ पे करेंगे। अपरिमेय संख्या अपरिमेय संख्याओं में भी इसी प्रकार दूसरा मूल इसका संयुग्मी हो जाता, संयुग्मी होता है जैसे काल्पनिक संख्या में होता है। आगे तो आपको आता ही है कि एक्स स्क्वायर माइनस तीन प्लस रूट पाँच प्लस तीन माइनस रूट पाँच एक्स प्लस तीन प्लस रूट पाँच तीन माइनस रूट पाँच गुना is equal to zero हो गया ये। तो x square minus six x plus नौ प्लस पाँच होने वाला है ये भैया, है ना, नौ माइनस पाँच होगा ये, नौ माइनस पाँच होगा यहाँ पे is equal to zero, क्योंकि यहाँ पे आयोटा नहीं है ना जो इसको पॉजिटिव कर दे, तो ये हो गया four is equal to zero, ये अपना समीकरण हो गया। देखो तीनों है ना, अब क्वेश्चन में आओ, ये था मेन है ना, ये अपना बेसिक था इसका, है ना, और इसके ऊपर तीन जिस सिर्फ तीन टाइप के क्वेश्चन बनेंगे यही, है ना। आगे का अगर कोई क्वेश्चन बन रहा है तो वो बोल देगा कि आपके पास एक मूल दे दिए, जैसे मैंने इस क्वेश्चन पे आओ आप, है ना, इस क्वेश्चन पे आ गए कि अल्फा व बीटा ये दे रखा है किसी समीकरण के मूल है, तो वह समीकरण ज्ञात करो जिसमें जिसके मूल अल्फा प्लस बीटा व two alpha plus beta हो। भैया देखो एक दे दिया कि किसी समीकरण के मूल दे रखे हैं तीन व पांच, तो उस समीकरण के मूल बताओ, ये उस समीकरण को ज्ञात करो जिसके मूल होंगे अल्फा प्लस बीटा और टू अल्फा प्लस बीटा। तो भैया जो नए वाले मूल है ना, पहला तो ये रहा, दूसरा ये रहा, इस हिसाब से हो जाएंगे फिर। जैसे अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू हो गई आठ और इसकी वैल्यू कितनी होगी सोलह। तो भैया नए मूल होंगे वो इस, ये दो मूल होंगे, इनको फॉर्मूले में रखना है और नया समीकरण ज्ञात करना है। इस हिसाब से क्वेश्चन बन सकते हैं। वो क्वेश्चन आएगा ना तो आपको सोल्व करा देंगे। चलो आगे बढ़ते हैं। ये अपना भैया बेसिक्स यहाँ पे कंप्लीट हो गया। अब बात करते हैं इनके थोड़े बहुत जो क्वेश्चन है उनको देख लेते हैं क्या कर रहा है। पहले क्वेश्चन पे आओ यहाँ पे आप, है ना। पहला क्वेश्चन क्या कर रहा है, इसने दे दिया पच्चीस एक्स स्क्वायर बीस एक्स प्लस सात इक्वल टू जीरो है, तो मूलों की प्रकृति बताओ। मूलों की प्रकृति के लिए अपन क्या करेंगे भैया, b square minus four a c ज्ञात करेंगे। अगर वो जीरो से बड़ा हुआ तो वास्तविक, अगर बराबर हुआ तो वास्तविक और समान, और छोटा हुआ तो काल्पनिक। चलो इनको देखते हैं क्या होता है। बीस, बी क्या है इसमें, बीस हो गया, ए हो गया पच्चीस और सी हो गया सात, रखो यहाँ पे। तो भैया बीस का स्क्वायर माइनस चार गुणा पच्चीस गुणा सात, है ना। आगे याद करो, ये हो गया चार सौ, तो पच्चीस इंटू सात और ये हो गया सात सौ। चार को गुणा करेंगे सौ और सौ को इससे गुणा करेंगे सात सौ, तो भैया ये हो गया माइनस तीन सौ वैल्यू आई। तो भैया माइनस तीन सौ जीरो से छोटा हो गया, तो यानी इसके मूल कैसे हो गए बताओ भैया, क्या हो गए, काल्पनिक। काल्पनिक बता दो आप, या सम्मिश्र संख्या बता दो, अवास्तविक सम्मिश्र संख्या बता दो आप, कुछ ही बता दो। अवास्तविक है ना, अवास्तविक हो जाएगा ये सम्मिश्र संख्या, ये देख लो आप, सम्मिश्र संख्या हो गई है। चलो आगे बढ़ते हैं आगे वाले क्वेश्चन में, है ना, इनको हटा देते हैं अपन। समझ में आ गया ना, देखो कैसे क्वेश्चन हुआ इनका, इसी हिसाब से क्वेश्चन आएंगे इसमें से, इस चैप्टर में से। आगे देखो, अगर ये क्या दे रखा है, k x square minus six x plus minus दो is equal to zero है। भैया मूलो मूल वास्तविक हो तो के का मान क्या होगा, वास्तविक होने का मतलब दे रखा है भैया b square minus four a c greater than equal to zero. अपने पास ये नहीं दे रखा मूल समान है या असमान, तो अपन उस हिसाब से देख लेंगे लास्ट में जो आएगा उस आंसर के अनुसार। फिलहाल अपन को यही बताया कि b square minus four a c वो जीरो से बड़ा है। भैया इसमें बी स्क्वायर की वैल्यू कितनी है, माइनस छः का स्क्वायर माइनस चार गुणा ए कितना है, ए हो गया के हो गया, और सी कितना है माइनस दो, यही तो है ना जो greater than equal to zero होगा। तो भैया ये हो गया छत्तीस माइनस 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 प्लस हो गया है बाहर, भैया ये तो हो गया आठ k greater than equal to zero. भैया इस छत्तीस को इधर भेज दो, आठ k greater than equal to minus छत्तीस, तो क्या क्या हुआ माइनस छत्तीस बटा आठ, तो क्या हो गया कितने, दो के फाड़े से कट रहा है या चार के फाड़े से कट रहा है भैया ये वो देखो आप, आठ चौक बत्तीस होता है, आठ के फाड़े से नहीं कट रहा, चार के फाड़े से कट रहा है ये, चार में कितना चला गया नौ बटा दो। ये इसका फाइनल आंसर हुआ कि के की value greater than equal to नौ बटा दो है। फिर ऑप्शन के हिसाब से आप इसको देख लेना कि वहां पे सिर्फ इक्वल टू दे रखा है तो सिर्फ आपको इक्वल टू लेना है, ग्रेटर देन दे रखा है तो ग्रेटर देन वाला लेना है। देखा हो गया कितना आसानी से क्वेश्चन था कि अपने को हर चीज फॉर्मूला पता है और वहां पे बस वैल्यू रखनी है आपको क्वेश्चन में, ज्यादा और कुछ नहीं करना। आगे देखो क्वेश्चन अगला वाला क्या कर रहा है, इसने दे रखा है दिया गया समीकरण में मूलों के योगफल व गुणनफल बताओ। है भैया मूलों के, अच्छा ये मूलों के दो बार आ गए, के मूल, ये इसको हटा दो, इसका गुणनफल और योगफल बताओ भैया। अल्फा प्लस बीटा तो हो गया, क्या होगा माइनस बी अपॉन ए, और alpha dot beta is equal to C upon A दिया हुआ है। मूलों का योगफल ये हो गया और गुणनफल ये हो गया। चलो आगे क्या कहते हैं, अब देखो समीकरण में आओ, ए की वैल्यू कितनी है दो, बी की वैल्यू हो गई तीन, सी की वैल्यू होगी माइनस पाँच, यही तो दे रखा है ना। अब इसमें रखो आप अल्फा प्लस बीटा में रखो, अल्फा प्लस बीटा क्या हो गया माइनस थ्री बाई टू, और अल्फा डॉट बीटा क्या हुआ, सी की वैल्यू कितनी है माइनस पाँच और इसकी दो। वह देखो कितना आसान था। अब इसमें एक तरीका और दे सकता है क्वेश्चन पूछने का, देखिए जैसे मैंने बी की वैल्यू रख दूं, मैं के रख दूं, बी की जगह के रख दूं, यानी वो क्वेश्चन बनेगा two x square plus three k minus पाँच is equal to zero है। तो मूलों के मतलब इसमें दे रखा है कि के की वैल्यू ज्ञात करो है ना, मूलों के गुणनफल और योग की सहायता से, जैसे डायरेक्ट दे दिया के की वैल्यू फाइंड आउट करो, find out the value of k, ये नहीं दे रखा मूल वास्तविक है अवास्तविक है कुछ नहीं। तो भैया आप इसमें आओगे फिर अल्फा प्लस, और हाँ ये दे रखा है कि मूलों का योगफल और गुणनफल दोनों बराबर है, यानी अपने को सिर्फ ये दे रखा है अल्फा डॉट बीटा है ना, ये दे रखा है और के की वैल्यू पूछ ली, तो वो, वो किस हिसाब से ज्ञात करोगे, इसको हटा दो है ना। अब अपने पास एक चीज है कि b की वैल्यू कितनी दे रखी है, के दे रखी है भैया, इन इस फॉर्मूले में रखो minus k by two is equal to minus five by two, ये देखो ये के कट गया तो के की वैल्यू कितनी आई पाँच आ गई। इस हिसाब से वो फिर पूछ सकता है अपने को क्वेश्चन, के की वैल्यू पाँच सही है क्या भैया, अल्फा प्लस बीटा हो गया माइनस दो बटा, अच्छा बी, भैया फॉर्मूला तो सही लगाया गया आपने, माइनस बी अपॉन ए और सी अपॉन ए, भैया सी है फिर सही है कि अगर दोनों के मूलों का ये दोनों बराबर है ना तो फिर के की वैल्यू पाँच ही आने वाली है भैया।
क्योंकि इसमें जो अपना क्वेश्चन दे रखा है ना, इसमें तो के की वैल्यू तीन रखी है वैसे, लेकिन ये दोनों बराबर नहीं है, अपन ने बराबर रखी एक कंडीशन दी है। तो भैया ये क्लास अपन यहाँ पे फिनिश कर रहे हैं, अगली क्लास में मिलेंगे जहाँ पे इसके एम सी क्यू टाइप क्वेश्चन होंगे, बहुत ही बेहतरीन कलेक्शन होगा जो आपको लूसेंट की बुक से नहीं मिलेंगे, एकदम बाहर से खुद के बनाए हुए क्वेश्चन है, अलग अलग नोट्सों से लिए हुए हैं, मेरे खुद के नोट्सों से डाले हुए क्वेश्चन है, तो वो अपन क्वेश्चन अगली वाली क्लास में पढ़ेंगे, है ना। तो भैया अपने दोस्तों को शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट कर देना अगर कुछ भी प्रॉब्लम हो रही है तो आपको वो आपको नेक्स्ट वीडियो में सॉल्यूशन कर दिया जाएगा, हो सके तो साथ साथ भी कर देंगे, नहीं अगर इस टाइम नहीं हो पा रहा है कुछ टेक्निकल इश्यू की वजह से तो अगली क्लास में उसको सोल्व करके आपको एकदम बेहतरीन रिजल्ट देंगे। याद रखना, नए एयरमैन बना रहा हूँ आपको, तो तैयार रहना एक एयरमैन की तरह, है ना। तो टाइम के पंचुअल होना चाहिए, अब आप एकदम एकदम फुल डिसिप्लिन के साथ रहो और अगली क्लास में पाँच बजे फिर मिलना अपन को, ठीक है। See you in the next class जो एम सी क्यू टाइप क्वेश्चन की होगी। Be ready, prepare.